इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. ओलमिजेस्ट CHBs टैबलेट दो दवाओं से मिलकर बना है. यह विभिन तरीकों से हाई बलड प्रेश को नियंतरित करने में मदद करता है. यदि हाई बलड प्रेश का इलाज नहीं किया जाता है, तो आगे चलकर हौट अटाइग, स्ट्रोक और किड्नी फेल होने जैसी समस्याएं हो सकती हैं. आप ओलमिजेस्ट CHB's टैबलेट को भोजन के साथ या भोजन के बिना ले सकते हैं. डोज आपकी कंडीशन और दवा के प्रती आपके रिस्पॉंस पर निर्भर करेगी. हर दिन इसे एक ही समय पर खाने की कोशिश करें. जब तक आपका डॉक्टर आपको मना नहीं करता त तब तक इस दवा को लेते रहना आवश्यक है. इसमें डायूरेटिक यानि की वाटर पिल होता है और इसके कारण आपको अधिक बार पेशाब जाना पड़ता है. इसलिए सोने की चार घंड पहले इस दवा को लेने से बचना बहतर रहता है. अगर आप बहतर महसूस करने लगे हैं. तब भी अधिक लाप के लिए नियमित रूप से इस दवा का इस्तिमाल करें. आमतोर पर हाई ब्लड प्रेशर में लक्षन नहीं होते हैं और अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपका होट अटेक या स्ट्रोक का जोखिम बढ़ सकता है. सबसे सामानन साइड इफेक्ट चक कर आना है. अन्य साइड इफेक्ट में थकान, मिचली आना, डायरिया, यानि की दस्त, सिर्दर्द और ब्लड प्रेशर घर जाना शामिल हैं. बार बार पेशा बाना इस दवा का साइड इफेक्ट नहीं है. ये कलोर्टेलीडोन का उद्देश है और ये आपके ब्लड प्रेशर को नियंतरित करने में मदद करता है. आपको अन्य साइड इफेक्ट का अनुभव हो सकता है, लेकिन अधिकतर दूरलब हैं. आप अपनी दवाओं के साथ आने वाले लीफलेट को जरूर पढ़ें और अगर आप साइड इफेक्ट से परेशान ह या उनमें सुधार नहीं हो रहा है तो अपने डॉक्टर को बताएं. आपकी खुराक को एज़स्ट करना या किसी अन्य दवा को ट्राई करना संभव हो सकता है. गरभावस्था के दौरान इस दवा को लेने की सलाह नहीं दी जाती है. अगर आपको किड्नी या लिवर की ब धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें. और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.